अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to shahnila's food. आज मैं आपके साथ shaljum gosht की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इसको हम बकरे के गोश्त में बनाएंगे। बहुत ही मज़ेदार बनता है shaljum gosht और आप जैसे कि देख सकते हैं इसकी रंगत और इसकी स्मूथ ग्रेवी, ये देखें कितनी स्मूथ सी ग्रेवी बनी है। बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि सब्ज़ी गोश्त की जो ग्रेवी होती है वो उनकी स्मूथ नहीं बनती, या तो बहुत गाढ़ी हो जाती है या पतली हो जाती है। तो मेरी वीडियो एंड तक देखिए, इंशाल्लाह सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो आइए जानते हैं shaljum gosht कैसे बनेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं पकाना। यहाँ मैंने कुकर ले लिया है और उसमें मैंने हाफ़ कप ऑयल लिया है। ऑयल को थोड़ा सा हम गर्म कर लेंगे। फिर उसमें एक बड़े साइज़ की मैंने प्याज ली है, इसको मैंने बारीक काट लिया है और ये भी मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। अब हमने प्याज को ऑयल में इतना फ्राई करना है कि ये बिल्कुल लाइट गोल्डन कलर की हो जाए, ज़्यादा डार्क नहीं हो, वरना शोरबे का कलर अच्छा नहीं बनेगा। सही है, ये देखें बिल्कुल लाइट गोल्डन सा कलर हो गया है। इसमें मैं पानी शामिल कर रही हूँ ताकि इसकी कुकिंग यहीं स्टॉप हो जाए और प्याज गलना शुरू हो जाए। ठीक है। अच्छा, अब मैं यहाँ पे एक टीस्पून अदरक का ले रही हूँ, अदरक का पेस्ट है ये, और एक टीस्पून मैं लहसुन का पेस्ट ले रही हूँ। और इनको अब हम बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे ताकि इनकी स्मेल ख़त्म हो जाए, कच्चापन ख़त्म हो जाए। सही, ये देखें एक मिनट हो गया मुझे इसे भूनते भूनते, बहुत अच्छी तरह से प्याज और अदरक लहसुन भून गया है। अच्छा, यहाँ मेरे पास डेढ़ पाव बकरे का गोश्त है, ये मैंने इसमें शामिल कर दिया है और इसको भी मैं बहुत अच्छी तरह भून लूँगी ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। हाफ़ टी स्पून मैं इसमें हल्दी शामिल कर रही हूँ और वन टीस्पून मैं इसमें लाल मिर्चों का पाउडर शामिल कर रही हूँ और एक टीस्पून मेरे पास नमक है। ठीक है, नमक मिर्चें आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। गोश्त भी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से लीजिएगा। सही, मैं इसमें थोड़ा पानी शामिल कर रही हूँ ताकि मसाला जले नहीं। और अब मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से भून लूँगी। ये देखें बहुत अच्छी तरह मैंने इसको भून लिया है। अच्छा, यहाँ मेरे पास दो बड़े साइज़ के टमाटर थे, उनको मैंने थोड़ा सा पानी डाल के ब्लेंडर में ब्लेंड कर लिया है। ना ही मैंने इसका छिलका उतारा है और ना ही टमाटरों के बीज निकाले हैं। ये मैंने जस्ट ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर लिया है। इससे क्या होगा कि इससे हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। वो जो टमाटर के चंक्स आते हैं सालन में वो अच्छे नहीं लगते। तो इससे देखें हमने बहुत अच्छी तरीके से इसको भून लिया है और टमाटरों में से सारा ऑयल अलग हो गया है, पानी खुश्क हो गया है। और ये देखें कितना अच्छा दानेदार हमारा मसाला भुन के तैयार हुआ है। इससे हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी और स्मूथ सी बनेगी। ठीक है, मैं इसमें पानी शामिल कर रही हूँ ताकि अब मैं इसको गोश्त गला सकूँ। अच्छा, मैं कुकर पे पका रही हूँ तो मैं पानी कम डाल रही हूँ। अगर आप पतीली में पकाएं तो आपको ज़्यादा पानी डालना पड़ेगा। और अब मैं इसको दस मिनट के लिए कुकर पे गोश्त को गला लूँगी।
ये देखें दस मिनट हो चुके हैं और गोश्त हमारा थ्री क्वार्टर गल चुका है, क्योंकि अभी हमने इसमें शलजम डाल के भी गलाना है, इसलिए मैंने इसको फुल डन नहीं किया है, वरना फिर बोटियाँ टूटना शुरू हो जाती हैं। सही है? ये देखिए मैं इसको छुरी से अगर दबा रही हूँ तो ये टूट रहा है गोश्त। ठीक है, ये हमारा समझ लें थ्री क्वार्टर डन हो गया है, पूरी तरह मैंने नहीं गलाया है। अच्छा यहाँ मेरे पास आधा किलो शलजम है, इनको मैंने एक शलजम के आठ टुकड़े कर लिए थे और ये मैं इसमें डाल रही हूँ। और चार हरी मिर्चें ली हैं मैंने, उनको धो के उनकी डंडियाँ साफ़ कर ली हैं, ये भी मैं अभी इसमें शामिल कर दूँगी। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है हरी मिर्चों की, हरी मिर्चें ज़रूर डालिएगा। ठीक है, और अब मैं इसको ढक्कन डाल के पहले मैं इसमें पानी शामिल कर रही हूँ ताकि शलजम गलने का भी पानी होना चाहिए, पूरा खुश्क ना हो जाए। और फिर मैं इसको ढक्कन लगा के गला लूँगी। ये देखें आप यहाँ पे कितना अच्छी सी ग्रेवी बन गई है, स्मूथ सी। और अब मैं इसको कुकर पे नहीं गला रही, मैं वैसे ही पतीली का ढक्कन लगा के और इसको दस मिनट के लिए गला लूँगी। ये देखें यहाँ पे हमारे शलजम जो हैं बहुत अच्छी तरीके से गल गए हैं। मैं आपको उसमें छुरी डाल के दिखाती हूँ। देखें कितने अच्छे सॉफ्ट हो गए। सही, और गोश्त भी फुल डन हो गया है। और अब मैं यहाँ पे इसमें लीमू शामिल कर रही हूँ। लीमू ज़रा एहतियात से डालिएगा क्योंकि हम टमाटर डाल चुके हैं पहले इसमें। और मेरे पास हाफ़ टी स्पून गरम मसाले का है, ये मैं इसमें छिड़क दूँगी। थोड़ा सा हरा धनिया है मेरे पास, वो मैं इसमें डाल रही हूँ अभी पतीली में। और थोड़ा सा गार्निश के लिए रखा है मैंने। पाँच मिनट के लिए मैं इसको दम पे रखूँगी और फिर मैं इसको डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखें दोस्तों, मैंने SHALJUM gosht को डिश आउट कर लिया है। कितना अच्छा देखने में लग रहा है और खाने में बहुत अच्छा है, बहुत मज़े का है। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत अच्छी स्मूथ सी इसकी ग्रेवी बनी है। इंशाल्लाह जिन लोगों को प्रॉब्लम थी कि ग्रेवी अच्छी नहीं बनती, अब उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका SHALJUM gosht कैसा बना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इस रेसिपी को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगली बार भी एक मज़ेदार रेसिपी के साथ दोबारा हाज़िर होंगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।